सादत हसन अली मंटो कहते हैं कि आप वो किस्सा कभी नहीं कह पाएंगे आप जिसका हिस्सा नहीं है। इसलिए आज जो बड़ा खुलासा हम करने जा रहे हैं, सबसे पहले बंसल न्यूज़ को उसका हिस्सा बनना पड़ा ताकि इस पूरे मामले पर से पर्दा हटाकर सच्चाई आपके सामने लाई जा सके। मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि आप में से कई लोग इसका शिकार हो चुके होंगे। तमाम शिकायतें लगातार मिल रही थीं, लेकिन सामाजिक प्रतिष्ठा के चलते कोई भी अपनी कहानी पर्दे पर बयां करने को तैयार नहीं था। इसलिए हमें खुद इस गिरोह, इस सिंडिकेट का पर्दाफाश करने के लिए आगे आना पड़ा। आज का ये एपिसोड इस पूरे जाल को सुलझाने के साथ ही आपको ये भी बताएगा कि मीडिया आपके लिए क्या करता है, कितने मुद्दे ऐसे होते हैं जहां हमें खुद को दांव पर लगाना होता है ताकि हम आपको सुरक्षित कर सकें। आज हम वो खुलासा करेंगे जो आपकी आंखें खोल देगा। आज के इस एपिसोड को हमने नाम दिया है ऑनलाइन हनी का मनीट्रैप। जी हाँ, आपने बिल्कुल सही सुना, ऑनलाइन हनी का मनीट्रैप। और आज हम इससे जुड़े हर एक पहलू को बेनकाब करने वाले हैं। बंसल विशेष में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं आपके साथ विकास द्विवेदी। दोस्तों, ये पूरा एपिसोड आपको ध्यान से देखना चाहिए क्योंकि हो सकता है कि अगले शिकार आप ही हों। हर वो शख्स इन शिकारियों की जद में है जिसके हाथ में एंड्रॉयड मोबाइल है। इसके साथ ही जो इसका शिकार हो चुके हैं या अब भी शिकार हो रहे हैं, हम उनको भी बताएंगे कि हकीकत क्या है और किस तरह आप इससे निजात पा सकते हैं, आपको क्या करने की ज़रूरत है। आपके हर उस सवाल का जवाब हम इस एपिसोड में देंगे जो उन लोगों के जहन में किसी अंगारे की तरह धधक रहा है जो इसका शिकार हो चुके हैं। जाल फैलाने की शुरुआत से लेकर शिकार के फंसने और फिर उससे वसूली तक एक एक बिंदु का आज हम इस कार्यक्रम में विश्लेषण करने जा रहे हैं। तो आइए सबसे पहले समझते हैं कि आखिरकार जाल कैसे बिछाया जाता है। तो सबसे पहले भाग में हम आपको बताते हैं कि ये खेल कहां से शुरू होता है। आप इस पूरे खेल को बेहतर तरीके से समझ पाएं इसलिए हम कुछ ग्राफिक्स आपको दिखाने जा रहे हैं। ये हम पहले बिंदु के साथ आपको दिखाएंगे। सबसे पहले ऑनलाइन प्रोफाइल खंगाले जाते हैं ताकि ताकि आपकी वस्तु स्थिति का अंदाज़ा लगाया जा सके कि आप किस तरह के शिकार हैं और आपसे किस तरह की मांग की जानी है। तो सबसे पहले ऑनलाइन प्रोफाइल खंगाले जाते हैं ताकि आपकी कुंडली निकाली जा सके जो कि ऑनलाइन पड़ी हुई है। यहाँ आपकी हर एक जानकारी होती है, आपके फोटोग्राफ होते हैं, आपका स्टेटस भी होता है। तो यहाँ से जैसे ही जानकारी जुटा ली जाती है, ये अगले स्टेप की ओर बढ़ते हैं और आपको सबसे पहले Facebook पर रिक्वेस्ट भेजी जाती है, यानी कि Facebook भी इसका माध्यम हो सकता है, Instagram भी हो सकता है या अन्य कोई ऑनलाइन साइट भी इसका माध्यम बन सकती है। तो रिक्वेस्ट आपको भेजी जाएगी और कोशिश की जाएगी कि आप उसे एक्सेप्ट करें। इस रिक्वेस्ट के जो मायने होते हैं वो काफ़ी कुछ अलग होते हैं। यहाँ इनका उद्देश्य केवल इतना होता है कि वो आपसे केवल संपर्क साध पाएँ। इसके बाद जैसे ही आप रिक्वेस्ट एक्सेप्ट करते हैं, मैसेंजर पर बातचीत करने की पहल शुरू कर दी जाती है, मैसेज किया जाता है, बात करने की कोशिश की जाती है और जैसे ही आप उससे बात करने की पहल करते हैं या उस पर आगे बढ़ते हैं तो ये अगले स्टेप की तरफ बढ़ते हैं। और सबसे पहला जो इनका पॉइंट है वो ये है कि आपसे आपका व्हाट्सएप नंबर मांगते हैं। व्हाट्सएप नंबर ही क्यों मांगते हैं ये तो आप पूरा मामला जानते ही होंगे। तो व्हाट्सएप नंबर मांगना, जैसे ही व्हाट्सएप नंबर मांगा जाता है, ये कोशिश करते हैं कि शिकार के साथ और कुछ घुल मिल सकें और आपसे बहुत ज़्यादा बातचीत करने की कोशिश की जाएगी, आपसे आपके प्रोफेशन के बारे में पूछा जाएगा और भी तमाम बातें आपसे करने की कोशिश की जाएगी। नंबर मिलते ही शिकार के पास जो मैसेज पहुंचता है उसमें सामान्य से मैसेज होते हैं और जैसे ही आप बातचीत आगे बढ़ाते हैं आपसे जानकारी ली जाती है। हो सकता है आपसे ये भी पूछ लिया जाए कि आप विवाहित हैं या अविवाहित हैं। तो यानी कि बातचीत का जैसे ही सिलसिला शुरू हो गया है और ऐसे में ही एक मैसेज आपकी स्क्रीन पर गिरता है कि क्या मैं आपको वीडियो कॉल कर सकता हूं। तो वीडियो कॉल करने की जैसे ही बात होती है, अब शिकार उनकी गिरफ्त में आना शुरू हो चुका है। सामने वाले को समझ लिया जाता है कि ये पूरी तरह से गिरफ्त में आ चुका है और अब वीडियो कॉल के लिए दो तीन बार अगर आप मना भी कर देते हैं तो उसके बाद लगातार प्रयास किया जाता है कि आप वीडियो कॉल पर आएं, क्योंकि उनका उद्देश्य ही यही है कि आप वीडियो कॉल पर आएं। जैसे ही आप वीडियो कॉल पर आते हैं, अश्लील कंटेंट आपकी स्क्रीन पर शो होने लगता है और उससे आपको रिझाने की कोशिश शुरू कर दी जाती है या रिझाया जाता है। जैसे ही आप व्हाट्सएप कॉल उठाते हैं, आप जानते हैं कि आपका चेहरा स्क्रीन पर है और वहीं से रिकॉर्डिंग करने की शुरुआत कर दी जाती है कि आप कहां चूकें और किस क्लिप का वो इस्तेमाल कर सकें। तो अश्लील कंटेंट से शिकार को रिझाया जाता है और कई बार इस अश्लील कंटेंट से शिकार असहज भी हो जाता है। असहज नहीं होगा तो आपका चेहरा उस वीडियो में रिकॉर्ड कम से कम हो ही जाएगा, लेकिन अगर आप असहज हो जाते हैं तो ये उनके लिए और भी अच्छी बात होती है, क्योंकि आपका लगातार वीडियो रिकॉर्ड किया जा रहा है और आपको ब्लैकमेल इसी वीडियो के आधार पर किया जाना है, तो ये सिलसिला लगातार चल रहा है। अब ये वीडियो जैसे ही रिकॉर्ड हो जाता है उसके बाद सबसे पहली क्लिप पीड़ित को ही भेज दी जाती है उसके नंबर पर, और उसको जैसे ही ये क्लिप मिलती है वो परेशान हो जाता है क्योंकि उसने कुछ भी ऐसा नहीं सोचा था।
और उसका दिमाग काम करना बंद कर देता है, उसका दिमाग सुन्न हो जाता है और इसी का फायदा अब उठाना शुरू किया जाता है। और जो खेल शुरू होता है वो हम आपको अगले बिंदु में बताएंगे, जो कि है लेन देन का खेल। यहां से अब आपकी सामाजिक प्रतिष्ठा, सामाजिक मान सम्मान और हर एक चीज की कीमत लगाई जाएगी कि आप इस वीडियो को डिलीट करवाना चाहते हैं या वायरल करवाना चाहते हैं। स्क्रीन पर अगर आपने कुछ भी नहीं किया है तो भी आप डर जाते हैं, क्योंकि ये आपके साथ पहली बार हो रहा है और उस वीडियो में आपका चेहरा है और इसलिए इस वीडियो के साथ ही आपके साथ ब्लैकमेलिंग की शुरुआत हो जाती है। यानी कि शिकार पूरी तरह से फंस चुका है और अब उसके साथ बाकी का खेल खेला जाना है। और आइए अब आपको दिखाते हैं वो सबूत जिनके आधार पर हम ये बात कह रहे हैं, क्योंकि बिना तथ्यों के किसी बात को कहना मुश्किल भी है और खतरनाक भी। इस मामले में अक्सर स्क्रीनशॉट या इससे जुड़े डेटा में पीड़ित की खुद की स्थिति ऐसी होती है कि वो इसे किसी के साथ साझा नहीं करना चाहते, इसलिए हमें खुद इस पूरे मामले के अंदर जाकर ये जानकारी जुटानी पड़ी। अब हम आपको स्क्रीन पर कुछ तस्वीरें दिखाएंगे, कुछ स्क्रीनशॉट दिखाएंगे जो इस ऑपरेशन के दौरान हमने निकाले हैं। ये स्क्रीनशॉट इस वक्त जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं बंसल न्यूज़ की टीम द्वारा किए गए स्टिंग ऑपरेशन के समय के हैं, जिसमें इस पूरी बातचीत का उल्लेख किया गया है कि कैसे हेलो के साथ आने वाला पहला मैसेज आपके लिए बड़ी परेशानी का कारण बन सकता है। आपसे पूरी बातचीत में वीडियो कॉल करने की बात पर फोकस किया जाता है और ये मानवीय प्रकृति है कि हम हर उस चीज़ के बारे में जानना चाहते हैं जो पर्दे के पीछे है। आप देखना चाहते हैं कि जिससे आप बात कर रहे हैं वो कैसा नज़र आता है, कैसा दिखाई देता है, और इसलिए आप वीडियो कॉल की अनुमति देते हैं और कई बार तो आप खुद भी कॉल कर लेते हैं। जैसे ही कॉल अटेंड होता है, स्क्रीन ओपन होती है, आपको सामने एक धुंधला वीडियो नज़र आने लगता है जिसमें आपको एक लड़की नज़र आने लगती है जो हकीकत में है ही नहीं। गौर से सुनिएगा आप मेरी इस बात को, आपको एक लड़की नज़र आती है जो हकीकत में है ही नहीं। ये जो आप स्क्रीन पर देख रहे होते हैं उसमें योगदान होता है प्रोजेक्टर और कुछ सॉफ्टवेयर का। फिर अचानक से फ़ोन काट दिया जाता है और आपसे उस स्थिति में आप सामने आने को कहा जाता है जिसमें आप सार्वजनिक रूप से कभी नहीं आते। आपको कपड़े उतारने के लिए भी कहा जाएगा और जैसे ही आप इस स्थिति में आते हैं आपका शिकार हो चुका होता है। सुना आपने, इस वक्त आपका शिकार हो चुका होता है क्योंकि आपने जो अभी तक किया है वो सब कुछ वीडियो में रिकॉर्ड हो चुका है, जिसमें आप इस स्थिति में हैं कि ना तो आप इसे किसी को बताने की हालत में हैं और ना ही शिकायत करने की हालत में, क्योंकि आप खुद को कभी इस स्थिति में नहीं देखना चाहते। जैसे ही आप कुछ समझने के बाद फोन काटते हैं, आपको मैसेज मिलता है आपके ही वीडियो के साथ कि इसे आप डिलीट करवाना चाहते हैं या वायरल करवाना चाहते हैं। जाहिर सी बात है आप डर जाते हैं और सामने वाले की हर शर्त मानने को तैयार हो जाते हैं और यहां से तय की जाती है कीमत आपकी इज्जत, प्रतिष्ठा और आपके मान सम्मान की। बात लेन देन तक पहुंचने के बाद शिकार यानी पीड़ित पर किस तरीके से दबाव बनाया जाता है, उसके अंदर भय पैदा करने की कोशिश की जाती है, वो आप इस ऑडियो में पूरी तरह से समझ पाएंगे जो अब हम आपको सुनाने वाले हैं। इस पूरी बातचीत को आपको ध्यान से सुनना चाहिए ताकि आप पूरी तरह से सचेत हो सकें और अपनों को भी सचेत कर सकें। ये ऑडियो हम आपको अलग-अलग हिस्सों में सुनाएंगे। पहले हिस्से में देखिए कि कैसे फोन उठाते ही क्राइम ब्रांच जैसे शब्द से आपको डराने की कोशिश की जाती है।
क्राइम ब्रांच से आपका नाम साइबर क्राइम से बात कर रहा हूँ। एक्चुअली आपने ये सेक्सुअल वीडियो बनाया लड़की के साथ में, तो आप क्या कि आपको कोई शर्म नहीं का आया नहीं है आप बनाते वक्त?
क्या सर? क्या सर?
अरे आपने जो ये लड़की के साथ में ये ऑनलाइन अपना सेक्स वीडियो किया है, ऑनलाइन ये लड़की आपके नाम पे एफ दर्ज करा रहा है, अभी आपके नाम पे एफ दर्ज करा रहा है और उस लड़की का जो आदमी है ये इसको लड़की को मार रहा है, तो आपके नाम पे एफ दर्ज इशू हुआ है अभी अभी जस्ट।
हाँ हाँ। अच्छा।
तो एक्चुअली क्या करना है आपको, ये फिर भी आपका जो ये वीडियो है और जो आपका ये फोटो इमेज है, ये पिक्चर वगैरह है, ओनली आपने नंग शरीर में, तो इसको आपको वीडियो करा डिलीट कराना है या वायरल कराना है क्या है?
अच्छा। हाँ। अच्छा वो हाँ, हाँ यार सर वो तो बहुत ज़्यादा दिक्कत हो गई। कल रात को ही मैं सोच रहा था कि मैं किसके पास जाऊं, मैं क्या करूं सर। अ, बहुत ज़्यादा चिंता हो रही थी मुझे तो सर उसकी। क्या हो सकता है सर उसमें?
तो मेरे को मेरी बात सुनो, चिंता उनता की कोई बात नहीं है। सुनो, अगर आपको ये वीडियो डिलीट करवाना है तो बोलो और वायरल करवाना है तो वो बोल, बोल दीजिए, क्योंकि आपका जो Facebook है, Facebook पे जो फ्रेंड है जितने भी, उनके Facebook, Instagram और YouTube पे आपका वायरल हो जाएगा भैया दस मिनट के अंदर।
अच्छा सर लेकिन हमने कपड़े तो उसमें उतारे ही नहीं है सर।
कपड़े नहीं उतारे लेकिन ने तो उतार रखे ना,
क्या?
लड़की ने उतारे, वीडियो बनाया ना आपका, वीडियो भी बनाए वो आप बाय the way, और आपका फोटो भी है, फोटो ने के विद में साथ में, तो उसमें सारा वीडियो बनाया ना, उसने सारे स्क्रीन शॉट ले रखे।
अच्छा स्क्रीनशॉट ले लिए सर। सर लेकिन सर तो अ, कैसे होता है ये डिलीट कैसे होगा सर?
अब शिकार के दिमाग पर कब्जा करने के बाद खेल शुरू होता है रंगदारी का, यानी कि लेन देन का। कैसे होता है सौदा, ये भी आप खुद ही सुन लीजिए।
देखो अगर आपको डिलीट करवाना तो कुछ नहीं करना, आपको जितना भी मनी मनी का बोला जाएगा उतना मनी आपको सेंड करना पड़ेगा अकाउंट
अच्छा तो सर आप आप करा दोगे ना सर पूरा?
जी
हम मतलब आप पे आप पे तो भरोसा कर सकते हैं क्योंकि आप तो क्राइम ब्रांच से बोल रहे हैं सर।
जी जी। तो आपको देखो मेरी बात सुनो, आपको फाइव थाउजेंड रुपीज लगाना पड़ेगा जस्ट now immediately.
न,
अगर आपने कोई भी दो तीन पाँच किया तो आप चढ़ा दिया जाएगा उल्टा भी।
हाँ। अच्छा तो सर हमें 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 जेल भी जाना पड़ेगा क्या फिर?
हम्म। जेल तो जाना पड़ेगा।
अच्छा, अरे सर गाली मत दीजिए सर, प्लीज सर, अच्छा नहीं लगता, आप लोग तो अधिकारी लोग हैं सर।
नहीं नहीं, आपको भैया ठीक है, मेरी बात सुनो, आपने जो ब्लॉक किया है व्हाट्सएप पे ब्लॉक मारा है, अब भैया अभी अभी जब तब, तभी वो लड़की और उसका पति और हस्बैंड है तभी आया है क्राइम ब्रांच में, तब उसने ब्लॉक मारा है।
हाँ हाँ। अच्छा।
तो आप मेरे को ये कंफर्म बता दीजिए, आप क्या करना चाहते हो, किस किस बात में हो आप, या आप रिपोर्टर हो, एक रिपोर्टर की वजह से नहीं डरना चाहते हो या घबराना ही नहीं चाहते हो, क्या हो, क्या आप मुकाबला करना चाहते हो, क्या इंडियन जो भी अपना क्राइम ब्रांच को या पुलिस वाले को या कुछ कोई भी बंदा को क्या समझ रहे हो आप?
सर ये ऑफिस ऑफिस नहीं नहीं सर, सर सर ये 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 ऑफिस कहाँ कहाँ है, कहाँ केस दर्ज हुआ है सर मेरा?
देखो मेरी बात सुनो, केस तो मेरे पास हुआ दिस टाइम अपना रायपुर मध्य प्रदेश देखा, मध्य प्रदेश,
अच्छा, मध्य प्रदेश में।
मध्य प्रदेश Bhopal से मेरे को मेल आया, फिक्स आया, तो मेल मिला जैसे तो मेरे को मिला, हमारा सीबीआई पूरा कमांडो फुल फुल फोर्स है, जो अपना इधर में जो सेक्सुअल वीडियो बनाया जाता है, जो अपने ये ब्लैकमेलिंग का काम है, तो हमारे पास इस केस को सोल्व करने का पूरा हमारे पास डिटेल।
अच्छा। अच्छा। हाँ। तो सर जैसे सामने वाले ने हमें ब्लैकमेल किया तो आपको तो हमारी मदद करनी चाहिए ना सर।
तो आपने सुना कि आपके ऑनलाइन प्रोफाइल आपकी पूरी कुंडली कैसे खोल देते हैं। ब्लैकमेलर को पता है कि उसकी बात एक मीडिया पर्सन से हो रही है, लेकिन वो फिर भी नहीं डरता, बल्कि उल्टा धमकाता है। तो आप सोच सकते हैं कि एक आम आदमी के साथ और क्या-क्या हो सकता है। यही और अब आपको इस रिकॉर्डिंग का तीसरा और आखिरी हिस्सा हम आपको सुनाने जा रहे हैं। जब आप नहीं मानते तो लड़ाई कैसे आर पार की बन जाती है।
मदद करना है, मेरी बात सुनो, मदद करना है, लेकिन आप, आप लड़की ने आपके नाम पे बलात्कार का केस लगाया है, या फिर आपको आना था मेरे पास, ऐसे ही मेरे पास आपको आना था।
अच्छा।
अब मेरी बात सुनो, ये सोल्यूशन तभी होगा अगर नहीं करा आपने सोल्यूशन या ब्लॉक मार दिया या व्हाट्सएप में ब्लॉक ब्लैक लिस्ट में डाल दिया, तो मैं आपका वीडियो और आपका पूरा डिटेल आपको Facebook या उस पर हैक करके और आपका लोकेशन निकलवा के ट्रैक करके इधर से एक्शन लूंगा ट्वेंटी फोर आवर के अंदर, और आपके घर में पूरा पुलिस फोर्स लाऊंगा भैया।
हाँ हाँ। अच्छा ठीक है सर, एड्रेस नोट करें आप, पुलिस फोर्स भिजवाएं, हम तो आपके पास सर, लेकिन पता क्या है, आप ऐसे धमकी दोगे तो सर कैसे हो पाएगा?
तो आप पैसा नहीं डाल रहे हो, पैसा नहीं डाल रहे हो, पैसा नहीं डाल
पाँच हजार रुपए छोटी मोटी रकम तो होती नहीं है, लॉकडाउन में नौकरी तो कर नहीं रहे हैं
रहे हो, पैसा मेरी बात सुनो, पैसा डाल रहे हो, डाल रहे हो नहीं डाल रहे हो, पैसा डाल रहे हो नहीं डाल रहे हो?
सर। थोड़ा टाइम तो लगता है ना सर, इंतजाम कर।
टाइम टाइम नहीं, मेरी बात सुनो, अभी करना है, दस मिनट के अंदर करना है, अगर नहीं किया तीन पाँच किया तो मैं आप चढ़ा दूंगा भाई साहब। आपका जो भी नजदीक का थाना लगता है हमारे कॉन्टेक्ट करके आपको ऑनलाइन वहां से फेक्स फेस करके उसके माध्यम से आपको नजदीकी थाना से आपका पुलिस फोर्स आ जाएगा।
ठीक ठीक है सर, अब आप हमारे पास अभी पैसा तो है नहीं सर, तो हम क्या कर सकते हैं?
तो क्या करना है,
थोड़ा सा समय तो देना पड़ेगा ना सर, ऐसे थोड़ी ना होता है सर। पाँच हजार रुपए हम लोग हम लोग ऐसे लोग थोड़ी ना है कि एक महीने का पाँच लाख रुपए आ रहा है, दो लाख रुपए आ रहा है, आपने पाँच हजार बोला, पूरी तनख्वाह ही आठ हजार रुपए है, तो जोड़ने में टाइम तो लगता है ना सर।
कैसे कैसे होता है? नहीं जोड़ने में नहीं, मेरे को अभी करना है अरेंजमेंट, अगर कर रहे हो तो बोलो, नहीं कर रहे हो तो मेरे को मना कर दो, अगर मना कर रहे हो तो मैं इधर से करूँ, अगर नहीं कर रहे हो कर रहे हो तो मेरे को बताओ।
सर कैसे कर सकते हैं, आप खुद सोचिए, अपनी जगह हमारी जगह आप अधिकारी हैं, हम हाथ जोड़ रहे हैं सर आपके।
हाथ नहीं जोड़ रहे, मेरे को पैसा चाहिए, अगर नहीं कर रहे हो तो मैं एक्शन ले रहा हूँ, फिर बोल दो।
तुम एक काम करो भाई, तुम एक्शन लो।
ऑडियो सुनने के बाद उम्मीद है आपके कई सवालों के जवाब इस बातचीत में मिल गए होंगे कि कितने तरीकों से आप पर दबाव बनाने की कोशिश की जाती है। सबसे पहले तो एक आम आदमी क्राइम ब्रांच जैसा शब्द सुनते ही अपने होश खो देता है और उसकी सोचने समझने की क्षमता पूरी तरह से खत्म हो जाती है। और अगर आप जरा सा भी संभल गए तो बलात्कार जैसा शब्द आपके दिमाग को सुन्न करने के लिए काफी है। इस बातचीत को लंबा खींचने का उद्देश्य इतना ही था कि इस सिंडिकेट के हर पहलू को पूरी तरह से समझा जा सके। इस पूरी घटना के बाद हमने जो किया वो तो हमने आपको सुना दिया। अब हम आपको बताते हैं कि आप ऐसे किसी घटना के बाद क्या गलती कर जाते हैं। तो अब हम आपको जो बिंदु दिखाने जा रहे हैं वो आपकी कहानी कहते हैं। सबसे पहला बिंदु, आप इसे लेकर किसी से बात नहीं करते, यानी कि आप अंदर ही अंदर घुटने लगते हैं और खुद को गुनहगार मान बैठते हैं। आपको ये लगता है कि आपने बहुत बड़ा अपराध कर दिया है और अब आप किसी को मुंह दिखाने लायक नहीं रहे, क्योंकि यहाँ पर आपकी सामाजिक प्रतिष्ठा, आपका मान सम्मान सब कुछ दांव पर होता है और इसी का फायदा ये ब्लैकमेलर उठाते हैं, क्योंकि उस कंटेंट में बहुत कुछ ऐसा होता है जो आप नहीं देखना चाहते या किसी को दिखाना नहीं चाहते और इसीलिए आप इसे लेकर किसी से बात नहीं करते, ना दोस्तों से, ना रिश्तेदारों से, ना अपने घर वालों से और यहाँ तक कि पुलिस से भी नहीं। और यहीं वो आपका शिकार कर चुके होते हैं। और इसके बाद आप क्या करते हैं वो भी हम आपको बताते हैं। आप पैसों के इंतजाम में जुट जाते हैं। आप तमाम लोगों से पैसों की मांग करने लगते हैं, उनसे मदद मांगते हैं ताकि आप ब्लैकमेलर की मांग को पूरा कर सकें। ये रकम कितनी है ये तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन आपकी जो स्थिति है उसके हिसाब से ब्लैकमेलर आपसे रकम की मांग करता है। और जैसे ही ये मांग की जाती है आप अपनी सामाजिक प्रतिष्ठा का ध्यान रखते हैं और उसी वक्त आप अपने दोस्तों, अपने रिश्तेदारों और अगर आपके बैंक बैलेंस इतना ज़्यादा है कि आप वो राशि दे सकते हैं तो आप तुरंत उसके खाते में ये पैसा ट्रांसफ़र करने को तैयार हो जाते हैं। इसके बाद क्या होता है वो भी हम आपको बताते हैं। आप पैसा देने के बाद भी गंभीर मानसिक तनाव से गुजरने लगते हैं, क्योंकि ब्लैकमेलिंग एक बार का काम नहीं है। ब्लैकमेलर के पास आपका वीडियो है और वो कभी भी आपको ब्लैकमेल कर सकता है। एक बार पैसे देने के बाद भी हो सकता है वो आपको दोबारा परेशान करे, दोबारा आपसे पैसों की मांग करे, तो आप ऐसी स्थिति में गंभीर मानसिक तनाव से भी गुजरते हैं, क्योंकि आप नहीं जान पाते कि उसके पास और क्या डेटा है और वो कहाँ इसे वायरल कर सकता है, और इसे सोचकर ही आप गंभीर मानसिक तनाव से गुजरने लगते हैं। अगला बिंदु जो है वो ये कहता है कि शिकायत करने के बारे में तो आप सोचते भी नहीं हैं। ये सबसे गंभीर बिंदु है कि आप शिकायत करने कहीं नहीं जाते। जब आपको क्राइम ब्रांच बनकर फोन किया जाता है तो आप खुद सोचने लगते हैं कि पुलिस तो आपकी ही तलाश में है, तो फिर ऐसे में आप पुलिस के पास कैसे जा सकते हैं? आप तो बहुत बड़े गुनाहगार हैं, आप पर बलात्कार का आरोप लगाया जा चुका है, आपने एक न्यूड फोटोशूट करवाया है, आपने एक वीडियो बनवाया है जिसकी धमकी आपको ब्लैकमेलर पहले ही दे चुका है। तो ऐसे में आप पुलिस, क्राइम ब्रांच किसी के पास भी जाने से बचते हैं और सोचते हैं कि आप बहुत बड़े गुनहगार हैं। इसी का फायदा ये ब्लैकमेलर उठाते हैं और इसी के चलते कई लाखों केस ऐसे हैं जो आज तक पुलिस के पास नहीं पहुंचे हैं, केवल कुछ एक संख्या में केस पहुंचते हैं और यही इन ब्लैकमेलर्स के हौसलों को बुलंद करने के लिए काफी है। ये तो हमने आपको बता दिया कि आप क्या करते हैं, लेकिन अब सुनिए कि आपको क्या करना चाहिए। ऐसे किसी घटनाक्रम के बाद आप सोचते हैं कि आप अपराधी हैं, पुलिस आपकी मदद क्यों करेगी, कहीं आप शिकायत करने गए तो वो आपको ही गिरफ्तार ना कर ले, क्योंकि आप सोचते हैं ऐसा। लेकिन फोन पर आपको पहले कहा जा चुका है कि पुलिस आपकी तलाश में है और इसलिए हमने सोचा कि क्यों ना पुलिस से ही इस पूरे मुद्दे को लेकर के बात की जाए ताकि आप समझ पाएं कि आपको वाकई डरने की जरूरत नहीं है। सुन लीजिए अधिकारी क्या कुछ कहते हैं।
ऑपरेंडी सामने आया है, जिसमें बहुत बार देखा गया है कि Facebook और अन्य सोशल मीडिया जैसे व्हाट्सएप, Instagram, इसके माध्यम से फ्रॉडस्टर्स कॉल करते हैं, रैंडमली टारगेट करते हैं विक्टिम्स को और उसके बाद वीडियो कॉलिंग करने के बाद उसमें देखा गया है कि सामने कोई लड़का या लड़की नग्न अवस्था में रहते हैं या न्यूड या अनकॉम्प्रोमाइज्ड पोजीशन में रहते हैं, तो उसमें बहुत बार ये देखा गया है कि वो स्क्रीनशॉट लेकर फिर फरियादी को, विक्टिम को ब्लैकमेल करते हैं और उससे पैसों की मांग करते हैं, जिसमें विक्टिम द्वारा जो बहुत बार घबरा कर के उसकी सामाजिक प्रतिष्ठा को कोई ठेस नहीं पहुंचे इसलिए वो पैसे दे भी देता है। इस प्रकार के मॉडस ऑपरेंडी अभी जब सामने आ रहे हैं तो उसको हमने ध्यान में रखते हुए अभी बीच में एडवाइजरी भी जारी करी थी, जिसमें हमने जनता से अपील करी थी कि जो रैंडम अननोन नंबर से आपको अगर कोई वीडियो कॉल आता है, वीडियो चैट का अगर रिक्वेस्ट आती है तो आप बिल्कुल एक्सेप्ट ना करें और इसके साथ ही इसके उन नंबर्स की आप तुरंत इंफॉर्मेशन साइबर पुलिस को दें और अगर आपके साथ ऐसी कोई घटना घट जाती है तो उसकी इन्फॉर्मेशन भी तुरंत पुलिस को दें ताकि पुलिस उन अपराधियों तक पहुंच सके।
तो सुना आपने कि अधिकारी क्या कहते हैं। हमने इस समस्या से जुड़े लगभग हर बिंदु का विश्लेषण करने की कोशिश की है, आपके अंदर का डर दूर करने की कोशिश की है। अगर कोई ऐसी घटना आपके साथ होती है तो आपको किसी ना किसी से तो बात करनी ही चाहिए, क्योंकि आपके बात किए बिना इसका हल संभव नहीं है। अगर आपके परिवार के किसी सदस्य का व्यवहार आपको बदला हुआ नजर आ रहा है, वो आपको परेशान नजर आ रहा है, तो हो सकता है वो भी इसका शिकार हो चुका हो। वो कोई गलत कदम उठाए इसके पहले उसको संभालना आपकी जिम्मेदारी है। आपको हम हर एक बात तथ्यात्मक तरीके से बता चुके हैं, इसलिए ध्यान रखिए कि अगली बार जब इस तरह की कोई रिक्वेस्ट आपकी सोशल मीडिया अकाउंट पर आपको मिलती है तो हो सकता है वो ऐसे ही किसी गिरोह से जुड़े सदस्य की हो। हर बार जरूरी नहीं है कि ऐसे ही ठगी की जाए।
हो सकता है तरीका बदल दिया जाए, लेकिन याद रखिए उद्देश्य वही होगा, यानी नज़र आपकी जेब पर ही होगी। इसके अलावा आप ये भी समझ लीजिए कि ऐसे कॉल पर अगर आपने कोई गलती नहीं की है, यानी कि आपका ऐसा कोई भी डेटा ब्लैकमेलर के पास नहीं है जिससे आपकी सामाजिक प्रतिष्ठा पर आंच आए, तो आपको निश्चिंत हो जाना चाहिए। जाल ऐसे भी फैलाया जाता है कि कोई भी इसका शिकार हो सकता है। इसके अलावा एक और ज़रूरी बात, अगर किसी अनजान नंबर से आपके पास कोई वीडियो कॉल आता है तो कम से कम इतना एहतियात ज़रूर बरतें कि स्क्रीन पर आपका चेहरा नज़र ना आए। जब तक आप उस वीडियो का हिस्सा नहीं होंगे तब तक आप पूरी तरह सुरक्षित हैं। दोस्तों, कार्यक्रम की शुरुआत में ही मैंने कहा था कि कई बार हमें आप लोगों को जागरूक करने के लिए खुद को दांव पर लगाना होता है, लेकिन उसके लिए हमारे साथ विशेषज्ञों की पूरी टीम काम करती है। इसलिए आप इस तरह का कोई भी खतरा ना उठाएं, क्योंकि ये आपके लिए जोखिम भरा काम हो सकता है, आप इसका शिकार बन सकते हैं। इसलिए आप ऐसा कुछ भी करने की कोशिश ना करें। उम्मीद है आज जो जानकारी हमने आपको देने की कोशिश की है वो आपके बहुत काम आएगी। जो जानकारी हमने आपको दी है उसे आप जिससे भी साझा कर सकते हैं ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि कोई नहीं जानता कि कौन-कौन इसका शिकार हो चुका है और घुट भी रहा है। ये जानकारी निश्चित तौर पर उसे राहत देगी। उम्मीद है हमारी बात आप तक पहुंच चुकी होगी। आज बंसल विशेष में इतना ही। अगले हफ्ते शनिवार रात साढ़े नौ बजे मैं विकास द्विवेदी आपसे फिर मिलूंगा आपके जीवन से जुड़े एक अहम मुद्दे के साथ। फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद।